Hello everyone, welcome to my channel. इस वीडियो में हम देखेंगे कि लाइन और polyline आप कैसे ड्रॉ कर सकते हैं और इन दोनों में डिफरेंस क्या है। ओके, सो, स्टार्ट करते हैं। आप जब लाइन ड्रॉ करेंगे तो हमारे पास दो ऑप्शन हैं, या तो हम कमांड यूज करें that is L, ठीक है, आप अंदर कहीं भी क्लिक करके आप एल प्रेस करेंगे तो लाइन आ जाएगा वहां पे, एंड then press enter. तो यहाँ पे जो है कमांड का आपका जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर है वो नीचे बॉटम में, स्क्रीन के बॉटम में चलता रहता है। तो ये आपको पूछ रहा है कि पहला पॉइंट आप स्पेसिफाई करें। अगेन हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, हम डायरेक्ट यूजर इंटरफेस से कहीं पे भी क्लिक कर सकते हैं और दूसरा हम मैन्युअली इसमें कोऑर्डिनेट इंसर्ट कर सकते हैं। तो मैं ओरिजिन के कोऑर्डिनेट इसमें डाल रहा हूँ, ठीक है, जीरो कॉमा जीरो। तो जैसे ही आप ये एंटर करेंगे आप देखेंगे कि आपका जो फर्स्ट पॉइंट था वो इंसर्ट हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे क्या आ, हमसे नेक्स्ट रिक्वायरमेंट क्या है, स्पेसिफाई the next point, ठीक है। सो नेक्स्ट पॉइंट अगेन हम वैसे ही स्पेसिफाई कर सकते हैं जैसे हमने पहले किया था, ठीक है। आप डायरेक्ट कोऑर्डिनेट दे सकते हैं। तो जैसे ही आप कॉमा इंसर्ट करते हैं ये बाय डिफॉल्ट इसको जो है एब्सोल्यूट कोऑर्डिनेट सिस्टम कंसिडर करता है, ठीक है। सो टेन कॉमा टेन पे आपका जो सेकंड पॉइंट है वो इंसर्ट हो गया, ठीक है। अब उसके बाद जैसे ही आप नेक्स्ट पॉइंट पे जाएंगे उसके लिए फिर हमारे पास वही तीन, बेसिकली तीन ऑप्शंस रहते हैं। First one is your absolute coordinate system जो कि डायरेक्ट कॉमा इंसर्ट करने से आ जाता है। सेकंड जो है वो है रिलेटिव कोऑर्डिनेट सिस्टम। अब रिलेटिव कोऑर्डिनेट सिस्टम जो है वो आपका जो सेकंड पॉइंट है जहां पे आपने लाइन इंसर्ट की है उसको ओरिजिन कंसिडर करेगा और उससे आगे जो है वो सेम उसी टाइप से आपने कोऑर्डिनेट इंसर्ट करते जाना है, ठीक है। वो तो हो गया आपका रिलेटिव कोऑर्डिनेट सिस्टम। अब उसके बाद जो थर्ड ऑप्शन होता है that is polar. So polar coordinate system में क्या होगा, आप जो आपको एक डिस्टेंस उसकी देनी पड़ेगी, लाइन की लेंथ देनी पड़ेगी और उसका एंगल देना पड़ेगा कि कितने एंगल के ऊपर जो है वो लाइन आपने इंसर्ट करनी है। सो, अगर आप स्क्रीन पे देख, देखेंगे तो आपको दिखेगा कि सेलेक्टेड जो है उसमें आपकी लेंथ आ रही है और दूसरे जो बॉक्स, दूसरा जो बॉक्स है उसके अंदर आपका एंगल आ रहा है, ठीक है। तो जब आप रिलेटिव कोऑर्डिनेट सिस्टम्स पे मूव करते हैं या फिर पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम पे आपने मूव करना हो तो अगर तो आपको इस टाइप से विजिबल है तो आप डायरेक्टली टैब दबा के दोनों वैल्यूज के बीच में स्विच कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने डिस्टेंस दी 10 और एंगल मैंने दे दिया माइनस थर्टी डिग्री, ठीक है। तो ये लाइन आपकी इंसर्ट हो गई, ठीक है। अब मैं इसको अंडू कर रहा हूं ताकि हम दूसरा मेथड भी देख लें, ठीक है। जो दूसरा मेथड है, अगर आप टैब नहीं दबाना चाहते तो आप प्रेस करेंगे एट the rate, ठीक है, जैसे ही आपने एट द रेट प्रेस किया, सेम आपसे दो चीजें मांगी गई है। पहला आपने लेंथ स्पेसिफाई कर दी और दूसरा जो है वो है एंगल। सो एंगल पे स्विच करने के लिए आपको साइन दबाना होगा लेस देन साइन जो है आपके कीबोर्ड पे, ठीक है, और उस पे आप एंगल इंसर्ट कर सकते हैं, that is minus thirty, ठीक है। सो सेम इसी टाइप से आप कोऑर्डिनेट्स भी इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे सपोज that इससे नेक्स्ट जो पॉइंट मुझे चाहिए वो मैं चाहता हूं कि इसी पॉइंट से दस यूनिट्स आगे हो, ठीक है, और जीरो डिग्री एंगल पे हो। सो एट द रेट टेन, अब उसके बाद आप डायरेक्टली कॉमा इंसर्ट करेंगे तो ये सेकंड पॉइंट आपसे पूछ लेगा जीरो। सो ये आपका हो गया रिलेटिव कोऑर्डिनेट सिस्टम, ठीक है। सो इस टाइप से हम जो है वो लाइन इंसर्ट कर सकते हैं। और जो सबसे नॉर्मल मेथड है वो है डायरेक्टली आप जो यूजर इंटरफेस है उसका यूज करके आप कोई भी लाइन इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये था आपका लाइन का। अब आते हैं हम polyline पे। सो polyline मैं डिफरेंट कलर से ड्रॉ करना चाहूंगा। कलर हमारा हम दूसरा सेलेक्ट करेंगे, ओके। अब इसमें येलो, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे दूसरा कलर सेलेक्ट कर लिया है। सो polyline में भी आपको सेम उसी तरीके से जो स्टार्टिंग पॉइंट आपसे मांगा जाएगा, then आपको जो दूसरा पॉइंट है वो देना होगा ending ending point. So starting point suppose that मैं स्टार्ट करता हूं इसको जीरो कॉमा माइनस ट्वेंटी से, ठीक है। सो ये आपका आ गया स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है। अब जो अगला पॉइंट मैं इंसर्ट करने वाला हूं वो मैंने इंसर्ट करना है किस पे, बाय डिफॉल्ट ये जो वैल्यूज पिक कर रहा है ये आपका देखिए डिस्टेंस और एंगल है जो आपको विजिबल है, ठीक है। सो मैं इसमें डिस्टेंस इसमें डाल देता हूं फोर्टीन, ठीक है। और एंगल के लिए मैं टैब भी पुट कर सकता हूं। और अब देखिए जैसे ही आप टैब पुट करेंगे आपकी जो वैल्यूज है, जो डिस्टेंस की वैल्यू है वो फिक्स हो चुकी है। अब आप इस लाइन को रोटेट करेंगे तो डिस्टेंस इसकी नहीं बढ़ेगी, जस्ट एंगल चेंज होगा, ठीक है। तो आप इसको इस एंगल को आप माउस से, यूजर इंटरफेस से भी सेट कर सकते हैं और डायरेक्टली पुट भी कर सकते हैं। सो मैं इसको 45 डिग्री पुट कर रहा हूँ, ठीक है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट आपका पॉइंट है सेम उसी वे में जिस वे में आपने लाइन में इंसर्ट किया था उस टाइप से आप इंसर्ट इसको कर सकते हैं, ठीक है। माइनस थर्टी, सो आपका जो नॉर्मल इंटरफेस जिस टाइप से चल रहा था उसी टाइप से आपका चलता रहेगा। ये आपका हो गया अब देखिए जो आप पॉइंट इसमें जो इंसर्ट कर, करना चाह रहे हैं, ठीक है, वो पॉइंट आप एट द रेट के बिना भी इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ से अगर आप देखेंगे specify the next point, now distance and point. अब एट द रेट जो आ रहा है it simply means that we are not working in absolute coordinate system. At the rate का मतलब क्या है कि हम या तो रिलेटिव में हैं या पोलर में हैं। अब दो बॉक्स हैं, अगर एक बॉक्स आपका एंगल को रिप्रेजेंट करे तो वो पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम है, अदरवाइज वो रिलेटिव कोऑर्डिनेट सिस्टम है। सो, अभी हमें जो विजिबल है वो कौन सा कोऑर्डिनेट सिस्टम है, वो है आपका relative coordinate system and polar नहीं है, ठीक है। तो पोलर में आप शिफ्ट कैसे करेंगे, ठीक है। सो, uh, आप इन वैल्यूज को मैं एक बार एक पॉइंट इंसर्ट कर देता हूं, that is your ten comma zero, press enter. So ये आपकी लाइन इंसर्ट हो गई आगे, ठीक है। अब देखिए जैसे ही आपने एंटर प्रेस किया, polyline जो कमांड है वो एंड हो चुकी है, ठीक है। अब इसमें मेन चीज जो आपको ध्यान रखने वाली है वो ये है कि लाइन और polyline में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। सो लाइन और polyline में जो मेन डिफरेंस है वो ये है कि अगर आप लाइन पे कहीं भी क्लिक करोगे, जो आपने लाइन यूज करके जो डायग्राम बनाया है, जो ऑब्जेक्ट आपने बनाया है, उसमें कहीं भी क्लिक करोगे लाइन का एक सेगमेंट आपका सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे जैसे, ठीक है। लेकिन जब आप polyline पे क्लिक करोगे तो कंप्लीट polyline आपकी एक साथ शिफ्ट होगी, ठीक है। तो ये आपका मेन डिफरेंस है लाइन और polyline में। अब जो दूसरी चीज आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि क्या आप लाइन को polyline में कन्वर्ट कर सकते हैं। सो ऑब्वियसली आप कर सकते हैं, उसको आप एक ग्रुप बना सकते हैं, उसको आप एक बैच बना सकते हैं। सो ये हम अपकमिंग वीडियोस में देखेंगे। That's all for today. Thank you very much and have a nice day. Nice day.